बचपन से हम लोग खाते आ रहे हैं मेलोडी टॉफ़ी और आज तक बच्चे बड़े सभी की पसंद बनी हुई है मेलोडी टॉफ़ी। आज उसी टॉफ़ी से हम आइसक्रीम बनाएंगे। जैसे एक टॉफ़ी खा के आपका मन नहीं भरता, उसी तरह एक आइसक्रीम खा के मन नहीं भरेगा। इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है इसकी आइसक्रीम। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर बनाते हैं। मेलोडी टॉफ़ी से आइसक्रीम बनाने के लिए 15 पीस मेलोडी टॉफ़ी लेना है। ये बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाती है और इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन रहता है। सारे टॉफ़ी का रैपर निकाल लेना है। खासकर बच्चों को ये टॉफ़ी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। क्यों पसंद आती है? क्योंकि इसके अंदर ये चॉकलेट फील रहता है और बच्चों को जब इतना ज़्यादा पसंद आती है तो इसका आप आइसक्रीम बनाएंगे तो आप सोच सकते हैं कि बच्चे कितने ज़्यादा पसंद करेंगे। अब इस तरह से हमें सारे टॉफ़ी का रैपर निकाल लेना है। हमने सारे टॉफ़ी को रैपर से निकाल लिया है। अब इस टॉफ़ी को हम चाकू से छोटे-छोटे पीस में कट कर लेंगे। छोटे-छोटे पीस में कट करने से दूध में बहुत ही आसानी से ये घुल जाता है। सारे टॉफ़ी को हमने कट कर लिया। मैंने 3 कप दूध लिया है। इस दूध को हमें गर्म करना है। अभी ये ठंडा है। अब ये दूध गर्म हो गया है। अब इस गर्म दूध में हमने जो कट करके टॉफ़ी को रखा है उसे डाल देंगे। दूध को उबालना नहीं है, सिर्फ गर्म ही करना है। बस टॉफ़ी को जैसे ही आप डालेंगे वैसे ही इसे स्पून से मिक्स करेंगे। जैसे जैसे मिक्स करते जाएंगे ये टॉफ़ी दूध में घुलता जाएगा। हमने मेज़रमेंट नॉर्मल कप से किया है, जिसे हम लोग चाय पीते हैं वही कप। अब इस तरह से हमें टॉफ़ी को घोल लेना है दूध में। जैसे जैसे टॉफ़ी दूध में घुलता जाएगा वैसे ही दूध का कलर चेंज होता जाएगा। अभी देखिए पूरी अच्छी तरह से दूध में घुला नहीं है टॉफ़ी, थोड़ा थोड़ा रह गया है चॉकलेट। अब इसे थोड़ा देर और घोलेंगे। अभी मैं दूध में 1 चम्मच चीनी डाल रही हूँ। अब इस चीनी को घुलने देते हैं, उसके बाद मेज़रमेंट करेंगे कि कितना चीनी इसमें डालना है, क्योंकि हो सकता है मीठा कम भी हो सकता है, लेकिन टॉफ़ी में भी चीनी रहता है, तो इस हिसाब से हम देख के करेंगे। अब इसे एक बार मेल्ट होने देते हैं, उसके बाद फिर मैं बताऊँगी कितना चीनी इसमें हमने डाला है। टोटल मैं 3 चम्मच चीनी इसमें डाली। अब ये पूरी अच्छी तरह से घुल गया। आइसक्रीम मिक्स रेडी हो गया। आप पेपर कप में डाल के जमा लेंगे। मैं यहाँ पे 3 पेपर कप ली हूँ। जब मिक्स बच जाएगा तो एक और ले लेंगे। बस अब हम सारे मिक्स को पेपर कप में डाल देंगे। मैं यहाँ पे एक बड़े साइज़ के कप में ट्रांसफ़र कर ली हूँ कि डालने में बहुत ही आसानी होती है। बस इस तरह से हमें इतना इतना डाल लेना है। तीनों में अच्छे से फील कर लेना है। थोड़ा सा मिक्स बच गया है तो मैं एक और पेपर कप में फिल कर लूँगी। 3 कप दूध में 4 पीस आइसक्रीम बन के रेडी होता है। अब हमें इस पेपर कप को कवर करना है। उसके लिए मैं यहाँ पे फॉयल पेपर ली हूँ। यदि आपके पास फॉयल पेपर नहीं है तो इस तरह से प्लास्टिक को भी कट करके ले सकते हैं। आप फॉयल पेपर या प्लास्टिक किसी से भी कवर कर सकते हैं। सिर्फ कवर करना है। कवर करने से इसके ऊपर आइस क्रिस्टल बिल्कुल भी नहीं जमता है। इस तरह से हमें कवर कर देना है। बस बहुत ही आसानी है, बहुत ही आसानी से इस तरह से कवर हो जाता है। अब हम सारे में इसी तरह कवर कर लेंगे।
तीन कप को हमने फॉइल पेपर से कवर किया है और एक को प्लास्टिक से कवर करेंगे। इस तरह से प्लास्टिक ऊपर रख के रबर बैंड लगा देंगे। अब इस तरह से कप के ऊपर रबर लगा देना है। यदि कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है तो ये सबसे आसान तरीका है कवर करने का। अब हमें सारे कप में होल करना है। उसके लिए एक चाकू लेंगे और चाकू से छोटे छोटे साइज़ का होल कर लेंगे, बहुत बड़े साइज़ का होल नहीं करना है। बस अब इस होल में आइस स्टिक लेंगे और आइस स्टिक को इस तरह से डाल देंगे। यदि आप फॉइल पेपर से कवर कर रहे हो या प्लास्टिक से तो उसे दो फ़ायदा होता है। एक तो आइस क्रिस्टल नहीं जमता है और दूसरा आइस स्टिक को सपोर्ट मिल जाता है, तो आपका आइसक्रीम एकदम स्ट्रेट सीधा जम के रेडी होगा। प्लास्टिक में भी इसी तरह हम होल कर लेंगे चाकू से, बस थोड़ा सा होल करेंगे और आइस स्टिक को डाल देंगे। अब ये रेडी हो गया है। अब इसे हम ओवरनाइट या छः से सात घंटे के लिए फ्रीजर में डाल देंगे। छः से सात घंटा हो गया है, हमने सारे आइसक्रीम को फ्रीजर से निकाल लिया है। अब हम सारे का फॉइल पेपर हटा देते हैं और चेक कर लेते हैं कि इसका टेक्सचर कैसा आया है। अब आप देख सकते हैं, अभी तो देखने में बहुत ही अच्छा दिख रहा है ये आइसक्रीम। अब इस melody icecream को पेपर कप से निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया लुक आया है, टेक्सचर आया है आइसक्रीम का, और इसे बनाना तो उससे भी ज़्यादा आसान है। बस टॉफ़ी लाओ, दूध में घोलो और जमा लो। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ कैसे निकालते हैं। सीज़र लेना है और कप को ऊपर से कट कर देना है, बस आसानी से निकाल लें आइसक्रीम को। और यदि सीज़र नहीं मिल रहा है तो बस हाथ से फाड़ें और फटाफट आइसक्रीम को हम निकाल दें। अब देखिए ये आइसक्रीम भी बहुत ही आसानी से निकल गया बाहर। तो फ्रेंड्स, आज आपने देखा कि इस मेलोडी टॉफ़ी से कितने सस्ते में ढेर सारा आइसक्रीम बना के आप रेडी कर सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स, अगर यदि आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।